दोस्तों आप सभी को राम राम। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहाँ पे देने जा रहे हैं। Q2 से देखिएगा रिलेटेड अर्निंग का भी अपडेट आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है और FED से रिलेटेड बहुत बड़ा अपडेट आ रहा है। FED से रिलेटेड बहुत, यानी आने वाले दो दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आपके लिए। दो दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और ये दो दिन देखिएगा stock market में बड़े मूव्स देखने को मिलेंगे, बड़े मूव्स आप समझ सकते हो। तो इसलिए ये दो से तीन दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बी प्रिपेयर्ड फॉर it. एक एक इवेंट जान लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो सबसे पहले ग्लोबल इकोनॉमिक डेटा पूरी तरीके से अब स्टार्ट होगा, यानी कि आज से लेकर कल और परसों तक पूरा जो मार्केट बिहेव करेगा वो ग्लोबल इवेंट के बेसिस पे करेगा। अभी तक ग्लोबल इवेंट ने इतना पार्टिसिपेट नहीं किया है, अभी तक आप डोमेस्टिक इवेंट के बेसिस पे ही गिर रहे हो या उठ रहे हो। लेकिन अब जो आज से जो डेटा आएगा, अगर उससे यूएस का मार्केट रात को 12 बजे प्लस हो जाता है तो आप यानी प्लस खोलोगे, माइनस हो जाता है तो इसका मतलब माइनस खोलोगे, यानी कि ये डेटा ही सब कुछ डिसाइड करेगा। इसके बाद हमारा डोमेस्टिक डेटा लाइव मार्केट में हिट होगा, लाइव मार्केट में हिट होते हुए देखने को मिलेगा। तो उसके लिए भी आपको टोटली प्रिपेयर्ड रहना है, मतलब इसमें कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। तो अगर आप देखेंगे तो एक साथ यूएस से डेटा आना है, पीएमआई का डेटा जो कि इतना बड़ा फैक्टर है कि पीएमआई के डेटा के बाद stock market अमेरिका का एक एक हजार पॉइंट नीचे चला जाता है। तो चलिए एक एक करके पहले बताता हूं। तो सबसे पहले हम लोग आ चुके हैं यूनाइटेड स्टेट्स पे। यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा देख लेते हैं। तो आपको पहले तो यहाँ पे FED देखने को मिल रहा होगा। ये डेटा आपको आज रात को इंपैक्ट करेगा। क्या करेगा? जस्ट आज रात को इंपैक्ट करेगा। अगर इस डेटा के बाद देखिएगा stock market प्लस होने लगता है तो इट्स नाइस, बहुत अच्छी बात है, आप भी प्लस में जाओगे, ग्लोबल मार्केट प्लस होगा। अगर ये माइनस होने लगता है तो इंपैक्ट भी बड़ा आएगा, तो आप भी माइनस जाओगे कल के लिए। अब ये चीज़ हो गई। सेकेंड चीज़ अगर आप देखेंगे तो क्रूड ऑयल का देखिएगा इंपैक्ट पड़ सकता है, सप्लाई कम होते हैं तो आपको पता है जंप होगा प्राइस। अगर सप्लाई डाउन हो जाते हैं तो और क्रूड डाउन हो जाएगा। इंपैक्ट किस पे पड़ेगा? रिलायंस इंडस्ट्री पे। रिलायंस इंडस्ट्री निफ्टी का सेकंड वेटेज स्टॉक है, देन आफ्टर दैट उस पर भी इंपैक्ट करेगा निफ्टी को भी। फिर आपको एप्लीकेशंस ये बढ़ रही हैं तो वेल एंड गुड, घट रही हैं तो मंदी की संभावनाएं, और मंदी की संभावना है तो मार्केट फिर करेगा। एग्जिस्टिंग सेल का डेटा आएगा, ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है, इसको FED भी देखता है। तो अगर ये बढ़ रही है तो ठीक है, रिलैक्सेशन मार्केट ऊपर चला जाएगा। कम हो रही है अगर तो इसका मतलब FED ने जंबो रेट कट कर दिया, उसके बाद भी कम हो रही है, तो ये बड़ी खतरनाक चीज है, तो इसलिए फोकस करिएगा।
सेकंड, अब देखिएगा, आपको पता है कि आप जो भी पोजीशन बनाओगे वो निफ्टी के लिए बनाओगे, Nifty expiry, then after that Friday की क्लोजिंग। तो इनिशियल जॉब क्लेम्स का डेटा तो आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। एस एन पी मैन्युफैक्चरिंग का डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पी एम आई का डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये सारा डेटा कल निफ्टी की एक्सपायरी को इंपैक्ट करेगा, डाउ फ्यूचर्स इसके हिसाब से रिएक्ट करेंगे। और ये डेटा आने के बाद अगर पूरा मार्केट अमेरिका का प्लस हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर कहीं माइनस हो जाता है तो ये पूरे के पूरे देखिएगा इंडियन stock market को भी इंपैक्ट करेगा। तो इससे आपको कहीं भी देखिएगा कोई भी आगे फ्राइडे का डेटा कैसा होता है डजेंट मैटर, लेकिन यहाँ पे ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर यूरो एरिया का डेटा आज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और मैन्युफैक्चरिंग का कल का डेटा यूरो एरिया का, क्योंकि यूरो एरिया में 20 नेशंस आते हैं, ये आपको याद रखना है। और कल जापान का जो डेटा आएगा वो लाइव मार्केट में आएगा, लाइव मार्केट में याद रहिएगा 9 बजे से पहले आएगा। तो 9 बजे से पहले जो डेटा देखने को मिलेगा, इसके बाद अगर निक्केई प्लस हो जाता है पाँच सौ छः सौ पॉइंट, तो यानी कि मार्केट में डेटा अच्छा आया है, और अगर ये माइनस हो जाता है तो मार्केट में डेटा खराब आया है। आगे बढ़ते हैं, तो अगर आगे अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारे भी डोमेस्टिक एंड से बहुत डेटा आना है, सारा डेटा लाइव आएगा। तो आपको पता है डोमेस्टिक एंड से 23 अक्टूबर ये डेटा आपको तो देखने को मिला ही है कि मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग के मिनट्स आरबीआई देगा, और आरबीआई जब बोलेगा तो उसके हिसाब से मार्केट बिहेव करेगा। तो ये तो चीज़ आपको पता ही है। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे आपको पता हो कि पीएमआई का डेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो पीएमआई का डेटा आपको डिस्क्लोज होगा 24 अक्टूबर को। तो ये दोनों डेटा देखिएगा ये भी इंपैक्ट करेगा, और जैसे ये डेटा आता है वो लाइव मार्केट में आता है। तो जैसे ये डेटा मार्केट को हिट करेगा तो तुरंत मार्केट या तो पॉजिटिव हो जाएगा या तो निगेटिव हो जाएगा। अब इसमें आपको ध्यान क्या देना है, अगर ये बढ़कर आ जाता है पिछली बार से तो प्लस हो जाएगा, मार्केट बढ़ जाएगा, और अगर ये घटकर आता है, ड्रॉप होता है, तो ये stock market के लिए अच्छी अपडेट नहीं होगी और वहां से भी मार्केट नीचे जाएगा। तो इन पर्टिकुलर डेटा पे फोकस करिएगा। राम राम।